हरिद्वार से काशीपुर तक का जो फोरलेन हाईवे की लागत थी वो करीब 200 करोड़ की लगभग थी, जो निर्माण में देरी होने से 100 करोड़ की बढ़ोतरी हो गई, जो कि फोरलेन हाईवे की लागत है। बिजनौर से जो इसे न्यूज़ आ रही है, इससे निर्माण में देरी कहें या कुछ और, लेकिन अब फोरलेन हाईवे निर्माण में 100 करोड़ की लागत बढ़ चुकी है। हाईवे का रिवाइज एस्टीमेट तैयार कर लिया गया है। मार्च तक फिर से टेंडर निकाला जा सकता है। फिलहाल तैयारी चल रही है। हालांकि रिवाइज एस्टीमेट में 11 काम भी बढ़े हैं, जिनमें पुल की लंबाई और सर्विस रोड भी शामिल है। हरिद्वार से काशीपुर तक हाईवे को 200 करोड़ रुपए की लागत से फोरलेन में तब्दील किया जाना था। इस परियोजना को पूरा करने का वक्त साल 2020 तक रखा गया। हालांकि नगीना से काशीपुर तक हाईवे फोरलेन बनाते हुए टोल भी चालू कर दिया गया। उधर हरिद्वार से नगीना तक हाईवे अब तक अधर में लटका हुआ है, यानी आधे अधूरे जो है सो हाईवे बने हुए हैं। नगीना और हरिद्वार की दूरी में इकहत्तर किलोमीटर लंबा हाईवे बनना था। इस दूरी में वन क्षेत्र में पाँच किलोमीटर लंबे एलिफेंट अंडरपास बाद में स्वीकृति हुए हैं। ऐसे बाकी बची करीब छियासठ किलोमीटर लंबी सड़क में करीब 48 किलोमीटर तक हाईवे बना लिया गया। बाकी जगहों पर काम आधा अधूरा ही रह, रह गया। हाईवे निर्माण में हो रही देरी और निर्माण कंपनी की हिलावहली को लेकर दिल्ली में उच्च स्तरीय बैठक हुई थी, जिसमें निर्माण कंपनी को तीन माह का वक्त दिया गया था। इसके बाद भी निर्माण में तेजी नहीं आ सकी। इसके साथ ही हाईवे प्राधिकरण ने अब तक हुए निर्माण और बाकी रह गए काम का मूल्यांकन शुरू कर दिया था। मूल्यांकन करते हुए रिवाइज एस्टीमेट तैयार किया गया। सूत्रों की माने तो नगीना से हरिद्वार के बीच 503 करोड़ रुपए का काम पूरा हो चुका है। पुराने टेंडर के हिसाब से 280 करोड़ रुपए का काम अधूरा पड़ा है। रिवाइज एस्टीमेट तैयार हुआ तो यह लागत अब बढ़कर करीब 380 करोड़ रुपए हो गई है। बता दें कि इसमें निर्माण सामग्री के महंगे हो जाने की लागत को भी जोड़ा गया है, जिसमें नए रिवाइज जो एस्टीमेट हुए उसमें ग्यारह नाम ग्यारह नए काम भी जो है सो दिए गए हैं। रिवाइज एस्टीमेट में जो है सो आपको ग्यारह नए काम के साथ समय के साथ भी बढ़ी बढ़ी है, समय भी बढ़ी है। ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए ग्यारह नए काम भी शामिल किए गए हैं। इनमें एक नया काम गौंडी खाता में सर्विस रोड निर्माण भी जोड़ा गया है। वहीं श्रवणपुर नहर पर पुल के पा, पास नहर की सड़क को पार करने के लिए कुछ काम जोड़ा गए हैं। कुछ पुलों की लंबाई को भी बढ़ा दिया गया है। हरिद्वार से नगीना के बीच 503 करोड़ रुपए का काम जो है हो चुका है। पुराने टेंडर के हिसाब से 280 करोड़ रुपए का काम बाकी है। अब रिवाइज एस्टीमेट बनाया गया, जिसमें बाकी रहा काम में 380 करोड़ रुपए की लागत आएगी। इसमें 11 नए काम भी जोड़े गए हैं। मार्च तक फिर से टेंडर हो सकता है। ये हमारी थी इस वीडियो की कुछ नई जानकारी। तो दोस्तों, इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। फिर मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।